वेल्कम टू आर चैनल एंजनियर बिंग इस वीडियो में हम पढ़ेंगे नॉर्मलाइजिशन की बारे में एक एक्जामपल लेते हैं सब्सक्राइज आपके पास इंकम का डेटा है एज में आपके पास वाल्यूस है जीरो से हंड्रेट के बीच में इंकम में आपके पास ला सिर्फ हंड्रेट में आपर नियूस और यहां पर लाक्षाँजंद नन होंचा रही है तो वही नॉर्मलाइजेशन का का म्रमिका की करना सेम स्केल पर करना आपके डेटा सेट को स्को cambiar blog इसको करते हैं तो प्रोसेसिंग क्रते हैं ऐसको मीग कोशिष करते हैं अपने देका की न करते हैं ऊसी थतरेगे से नौर्मलाइजेशन भी डेटा प्रोसेसिंग टेकनीक है यानि कि आपको डेटा को स्केल करना पड़ता है अगर इस तरीके से अनग अलग स्केल पर होता है आपका डेटा उसमें जो फीचर से अलग अलग स्केल पर तो वहाँ पर आपका मॉडल ठीक तरीके से काम नहीं कर पा है तो नौर्मलाइजेशन के एक डेटा प्रोसेसिंग टेकनीक है सेम स्केल पर लाने के लिए यूस्टो एज़र्स तर वाल्यूज ऑफ फीचर इन डेटा सेट में जो भी आपके फीचर अजासे एजर्या इंकम इनको सेम स्केल पर लाना कॉमन स्केल पर लाना इस तरन तो को तो वहां पर मशीन नर्निंग मॉडल अक्यूरेट काम नहीं करेगा जैसे मैंने भी बताया कि इंकम की वैलियू ज्यादा बढ़ी है तो इनको ज्यादा बेटेज मिल जाएगी और एक की वैल्यूज को कम बेटेज मिलेगी तो इसलिए फीचर स्केल पर लाना फीचर को क स्केल करता है दिस्त चैंदाइजाशन माइनस वन से वन के बीच में अराउंड दा मीं एंड श्कीर से स्टांडडडडड डैडेशन ओ यानि कि जो भी आपका डेटा है गल्स और डेटा वो सेंटर करें का अराउंड दा मीं अब यहां पर मैंने एक डेर लिखा हुआ है य कुछ values आपके पास 70 75 80 85 and 90 equation आपका यह रूस होता है इं normalization and standardization में आपके इक्वेशन यूस होती है तो जो normalization होता है वो min max value के साब से काम करता है तो आपको सबसे बहुते minimum value नी काम नी पड़ेगी और maximum value देखने पड़ेगी उसके बाद आपको यह formula लगाना पड़ेगा x minus min divided by max minus min तो यह formula लगता है to get the normalized value अब आप 70 के लिए लगाओगे फेले 75 के लिए देन 80 85 and 90 के लिए करिए आजाएंगे आपके पास normalized value तो आप देख सकते हूं यह सारी value 0 से 1 के बेच में है अब second आता है आपके पास standardization तो standardization में suppose यह data है 150 to 170 तो यहाँ पर सबसे फ़ले आपको mean find out करना होता है sum of all the values divided by number of values तो आपका mean आजाएगा फिर आपको यहाँ पर find out करना होता है standard deviation उसके बाद आपका formula लगता है x minus min divided by standard deviation यह equation आपको लगाने पड़ती है सबके लिए जब up solve करोगे तो आपके पास यह आ जाएंगी standardized value तो देखो यह जो values है यह minus 1 से 1 की बीच में तो यह scaling कहां से कहां तक करता है minus 1 से 1 की बीच में और यह कहां से कहां तक करता है 0 to 1 including included है 0 and 1 और यहां पर भी 1 and minus 1 included है closed bracket लगाया है मैंने यह पर okay अब देखे second point useful when the distribution of the data is unknown and not Gaussian and useful when the distribution of the data is Gaussian अब यह Gaussian distribution क्या होता है तो Gaussian distribution कुछ इस तरीके का होता है बैल शेप्ड कर्व होता है आपके पास इस तरीके के जो डिस्ट्रिबूशन होता है वह Gaussian distribution होता है इसमें यहां पर जैसे 0 है यहां पर 1 standard deviation इधर 1 standard deviation then अग यहां पर आजाएका 2 standard deviation यहां पर 3 standard 2 standard deviation इधर 3 standard deviation इधर minus 3 standard deviation तो होता गया है कि 68 percent of data जो होता है इस curve का वह one unit of standard deviation में लाई करता है दोनों साइट फिर 95 percent जो data होता है वो two unit of standardization में लाई करता है और जो और 99 percent data होता है maximum data वो three unit of standard deviation में लाई करता है तो अगर आपको पता है कि आपका data Gaussian है इस तरीके का bell-shaped बन रहा है तो वहाँ पर आप standardization यूज करो अदर्वाइस आप normalization को यूज करोगे थर्ट पॉइंट क्या कहता है normalization is more sensitive to outliers यानि कि अगर outliers है तो वहाँ पर इसकी sensitivity बढ़ जाती है वहाँ पर आपको अलग से दिखेगा normalized value में कि हाँ इसमें outliers present थे लेकिन जो standardization होता है क्योंकि ये mean को यूज करता है standard deviation को यूज करता है formula में इस तरीके से x minus mu by sigma इसलिए less sensitive होता है outliers के लिए तो अगर आपको पता है आपके पास इस तरीके का data है जिसमें outliers बहुत जादा है तो आप standardization टेक्नीक को यूज कर सकते हो फोर्थ है रिटेंस दे शेप आफ ता ओरिजनल डिस्ट्रिब्यूशन इन नॉर्मलाइज़ेशन और स्टैंडर्डाइज़ेशन चेंज दे शेप ओर ओरिजनल डिस्ट्रिब्यूशन तो नीचे जो मैंने इस प्रिटेंड और में यानि कि उसने ओरिजनल डिस्ट्रिब्यूशन जो रिटेंड करके रखा हुआ यहां पर सारे पॉजटेव वाल्यूशन इधर भी सप्रिटेव वाल्यूशन इक स्पेसिफाइज में लेकिन अगर आप स्टैंडर्डाइज़ेशन की बात करोगे त लेकिन क्योंकि यह स्टैंडर्ड डेविएशन और में के अराउं आपको स्टैंडर्डाइज वाल्यू देता है तो यहां पर पॉजटेव और नेगेटेव वाल्यूस दोनों हो इंक्लूदेड है तो इसलिए यहां पर लिखाए कि रिटेंस देशेप ओफ औरिशनल दिस् इसका मतलब यह है कि आपका नॉर्मलाइज देशन यह इसको और कर देता है डिस्टेंस को अल्टर कर देता है सब्सक्राइज आपने कुछ वैलिएज वाल्यूस किसी डेटा सेट में तो इन वाल्यूस के वीच में चैंज हो जाएगा ओरिशनल डेटा के कंपैरिजन में ल नॉर्मलाइजेशन इन मशीन लर्निंग और वीगन से इन डीप लर्निंग तो यह टेक्नीक है फ्रीचर स्केलिंग की तो आपको समझ भाया होगा कि क्यों इंपॉर्टेंट है सेम स्केल पर करना अपने डेटा को वीडियो पसंद आयो तो लाइक करना आपने फ्रेंज के शेयर करना और कॉमेंट्स करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना जिससे आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट कॉंसेट मिसना हो